नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है अभ्युदय आईएएस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और <clears throat> जैसा कि हमने current affairs के लिए सीरीज शुरू की है, उसी के कंटिन्यूएशन में हम आज के session को ले रहे हैं। एंड इसमें तीन और चार नवंबर तक जो आपके महत्वपूर्ण कुछ इवेंट्स हुए हैं जो हमारी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, उनके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए अपने session को शुरू कर देते हैं। देखो, session को शुरू करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि जो हमारा session होगा उसके अंदर हम एमसीक्यू डिस्कशन करेंगे। बिल्कुल परफेक्टली हम एमसीक्यू डिस्कशन इसके अंदर करेंगे। प्लस मैं आपको उसके साथ में कुछ इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट होंगे, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की चर्चा करूंगा। प्लस उसके साथ में कोई उससे रिलेटेड बैकग्राउंड है तो उसको बताते हुए भी मैं आपको चलूंगा। तो हमारा जो session है उसमें 10 मिनट में हमें 10 एमसीक्यू सॉल्व करने हैं, लेकिन ये session थोड़ा बड़ा भी हो सकता है because मैं एग्जाम ओरिएंटेड आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं बिल्कुल देने की कोशिश करूंगा। तो यहाँ से आपका ये फ़ायदा होगा कि कुछ current affairs आपके जो डायरेक्ट एग्जाम्स में आएंगे वो आप यहाँ से सॉल्व कर लेंगे। प्लस ऐसी कुछ नॉलेज जिसके बेस पे आप और क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे, आपका दिमाग उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए डेवलप हो, हो पाएगा। इसके लिए मैं प्रयास करूंगा। तो आप साथ में जुड़े रहिएगा, आपको पैटर्न समझ में आने लगेगा और आपको चीजें बेटर लगने लगेगी। ठीक है, चलिए तो आज के session को हम यहाँ से शुरुआत कर देते हैं। पहला सवाल आपके सामने है। देखो, गुजरात में विधानसभा सीटों की संख्या क्या है? ऑप्शंस हैं आपके सामने एक सौ बहत्तर, एक सौ बयासी, एक सौ बानवे और दो सौ दो। भाई आप सभी जानते हैं कि इस समय गुजरात में इलेक्शन का टाइम चल रहा है। ठीक है, न्यूज़पेपर वगैरह आप देख रहे होंगे तो गुजरात इलेक्शंस की बात आ रही है, तो आपको नंबर ऑफ सीट्स बतानी है गुजरात इलेक्शन के अंदर। ठीक है, तो चलिए मैं इसका आंसर आपको क्लियर कर देता हूं कि यहां पर इसका आंसर है 182। देखिए, गुजरात में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, आप सभी जानते हैं। आ, इसका जो मतदान होने वाला है विधानसभा चुनाव का, उसके लिए कितनी सीट्स हैं? देखो 182 सीट्स हैं जिन पर अलग अलग पार्टीज यहाँ पर भिड़ने वाली हैं। मोस्टली आप जानते हैं कि बीजेपी का गढ़ रहा है गुजरात तो हमेशा से। ठीक है, तो यहाँ पर बीजेपी, कांग्रेस और अभी एक नई पार्टी यहाँ पर भी अपनी जगह जमाना चाहती है, वो कौन सी है? आम आदमी पार्टी। तो ये सब कुछ इंफॉर्मेशंस हैं जो अभी आप देख रहे होंगे न्यूज़पेपर में भी। देखिए, तो यहाँ पर मतदान होने वाला है। कब होने वाला है आपका बेसिकली मतदान? एक दिसंबर और आपके पांच दिसंबर 2022 को गुजरात इलेक्शन आपके यहाँ होने वाला है, जिसके रिजल्ट आपके अनाउंस कर दिए जाएंगे। कब रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा आपका यहाँ पर 8 दिसंबर 2022 को। तो सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि हम सभी जानते हैं कि भारत में अलग अलग जो राज्य हैं उनकी क्या है, अलग अलग विधानसभा हैं। इन विधानसभाओं के इलेक्शन होते हैं और इनकी जो नंबर ऑफ सीट्स होती हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होती है वहां की डेमोग्राफी के हिसाब से।
ठीक है, तो हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 182। और आप सभी ध्यान रख सकते हैं कि राजस्थान के अंदर विधानसभा की अपनी टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी है जिनके इलेक्शन होता है, 200। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ मूव करेंगे। हाल ही में रणथंभौर के टी एक सौ दस बाघ को कहां पर शिफ्ट किया गया है? देखो ये क्या बोल रहे हैं कि रणथंभौर में आपके कौन सा बाघ है, टी एक सौ दस जो बाघ है इसे कहां पर शिफ्ट किया गया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे बताइए। देखिए मैं बताता हूं आपको, इस क्वेश्चन का आंसर है बेसिकली आपके मुकुंदरा हिल्स। देखो आप सभी जानते हैं कि रणथंभौर जो है वो राजस्थान के अंदर है। सबसे महत्वपूर्ण बात आपको पता है कि राजस्थान के अंदर है और कहां पर है आपके सवाई माधोपुर का जो आपका क्षेत्र है, सवाई माधोपुर के क्षेत्र में आपके रणथंभौर है। यहाँ पर ये जो बाघ है देखो उसको नाम दिया गया है टी एक सौ दस, तो इसको यहाँ से शिफ्ट कर दिया गया है कहां पर, मुकुंदरा हिल्स के अंदर इसको शिफ्ट कर दिया गया है। ये अभी करंट की बात है। ठीक है, हमारे लिए कुछ महत्वपूर्ण चीज है वो क्या है कि आपसे यहां से कभी सवाल बन सकता है कि अपने राजस्थान के अंदर बेसिकली टाइगर रिजर्व कितने हैं। तो देखिए मैं बताता हूं, राजस्थान के अंदर आपके जो टाइगर रिजर्व्स हैं और टाइगर रिजर्व्स का काम क्या होगा कि टाइगर्स की संख्या को प्रोटेक्ट करना। ठीक है, टाइगर रिजर्व्स हमारे यहाँ पर बेसिकली हैं चार। कौन कौन से नाम मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपका है रणथंभौर टाइगर रिजर्व, आप सभी यहाँ सफारी करने गए भी होंगे। इसके अलावा है आपके सरिस्का टाइगर रिजर्व, जो कि कहाँ पड़ेगा आपके, ये पड़ेगा आपके अलवर जिले में। ठीक है, और तीसरा आपके है मुकुंदरा हिल्स। मुकुंदरा हिल्स आपका जो टाइगर रिजर्व है ये आपके कोटा के पास में है। कहां पर है? कोटा के पास में। और नंबर चार जो सबसे लेटेस्ट बना है उसका नाम क्या है? रामगढ़, रामगढ़ विषधारी। ये कहां पर है आपके? ये है आपके बूंदी जिले के अंदर ये आपके। ठीक है, तो यहां से हमें जो इंपॉर्टेंट, देखो करंट अफेयर इस तरह से पढ़ना है कि जो करंट के अंदर न्यूज है उस न्यूज को अपन को ध्यान रखना है, प्लस उससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है जहां से सवाल बन सकता है उसे साथ लेके चलना है, क्योंकि यहीं यहीं कहीं से आपके सवाल एग्जाम्स के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। तो दोनों काम हम साथ में करते हुए चलेंगे। ठीक है, ये बात समझ में आ गई आपको। अच्छा, टाइगर्स से रिलेटेड देखो एक बार ये मैप के अंदर मैं आपको बता देता हूँ। ये आपके राजस्थान का मैप है, जहां पर ये आपके आ गया सरिस्का, ये अलवर जिले में है, रणथंभौर आपके सवाई माधोपुर, और यहाँ पर आपके देखिए मुकुंदरा हिल्स। यदि आप मुकुंदरा हिल्स को और ढंग से तरीके से देखना चाहते हैं तो आपके रणथंभौर के पास में ही है। तो ये है आपके यहाँ पर, यहाँ पर है कोटा के पास में मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व। ठीक है, इसका एक पार्ट को तो मुकुंदरा बोलते हैं और दूसरे पार्ट को बोला जाता है आपके दर्रा। ठीक है, ये मध्य प्रदेश का क्षेत्र, शिवपुरी का क्षेत्र, शिवपुरी का क्षेत्र है जहां पर आपके आईबी की ट्रेनिंग कराई जाती है, ठीक है। वो चीज़ हमारे लिए अलग तरह से इंपॉर्टेंट है, पर आप इस मैप को जरूर आप ध्यान में रखने की कोशिश करना। देखिए मैं आपको यहाँ पर एक इंफॉर्मेशन दे दूं कि टाइगर्स का जो प्रोटेक्शन किया जाता है ना, टाइगर्स का जो प्रोटेक्शन किया जाता है उसके लिए केंद्र सरकार किसके अंतर्गत प्रोटेक्शन करती है, कहीं पूछ ले तो ध्यान रखना है अपन को, Indian wild life protection act. कौन सा? Indian wild life protection act 1972। कभी कभी देखो ये पूछ लिए जाएंगे एक्ट्स कि भाई ये कब बना था, तो ये चीज यहां से रिलेटेड है तो उसको थोड़ा ध्यान करते हुए चलेंगे तो बढ़िया काम हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यदि आप वर्ल्ड लेवल पे बात करें तो एक लिस्ट बनती है जिसका नाम क्या है, आईयूसीएन। आईयूसीएन की फुल फॉर्म आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए कि international union for conservation of nature. ये संस्थाएं हैं जो क्या करती हैं, नेचर के संरक्षण के लिए काम करती हैं, उन्हीं के अंदर ये प्रोजेक्ट्स चलते हैं सारे, ठीक है। चलिए तो ये चीज ध्यान रखेंगे। अच्छा एक इंफॉर्मेशन और मैं आपको दे दूं कि ये जो टाइगर्स की जो संख्या होती है, टाइगर्स की जो संख्या होती है इसका निर्धारण किस हिसाब से किया जाता है। आप भी सोचते होंगे यार कि ये टाइगर्स गिनते हैं तो कैसे गिनते हैं, क्या एक एक को ढूंढने जाते हैं या क्या करते हैं। तो मैं आपको बताऊं, कई बार देखो एग्जाम्स के अंदर सवाल पूछा हुआ है, ये नाम याद रखो, एम स्ट्रिप्स। बेसिकली क्या होता है, जो टाइगर्स होते हैं ना उनके अंदर एक चिप टाइप में सिस्टम फिट कर दिया जाता है, तो वो जहां भी जाते हैं तो उनका मूवमेंट वहां से कैप्चर हो जाता है, ठीक है। तो ये एम स्ट्रिप्स पे कई बार सवाल पूछा हुआ है, इसकी फुल फॉर्म होती है आपके monetary system for tiger intensive protection status, ठीक है। तो एम स्ट्रिप का संबंध याद रखेंगे किससे है, टाइगर्स की संख्या निर्धारण करने में, उनकी जो लोकेशन होती है उसको निर्धारण करने में ये काम आता है, ठीक है भाई। ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी। चलो अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन है आपके सामने, हाल ही में किस देश ने पहली बार हैलोवीन त्योहार मनाया गया है? अब ये करंट की आपके चीज है। देखो कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे आपके यहाँ पर जिनको मैं ये नहीं कहूंगा कि वो एग्जाम्स में आ सकते हैं, ठीक है, बस एक अपने को समझ होनी चाहिए। देखो सवाल पूछा गया हाल ही में किस देश में पहली बार हैलोवीन त्योहार मनाया गया है, तो इस क्वेश्चन का आंसर तो मैं आपको बता देता हूँ। इस क्वेश्चन का आंसर है आपके बेसिकली सऊदी अरेबिया। मैं यहाँ से आपको बताना चाहता हूँ कि आप कभी आपने ध्यान दिया है कि यार ये हैलोवीन क्या बला है यार, क्या त्योहार हैलोवीन, हमने तो आज तक सुना नहीं, लेकिन आपने भी देखा होगा, आप लोग सोशल साइट्स पे भी जुड़े रहते हैं तो वहाँ पे भी आप हैलोवीन हैलोवीन नाम की चर्चा सुनते हैं, तो आपने देखा होगा कि इस दिन बच्चे हों या फिर जो हैलोवीन मनाते हैं वो क्या करते हैं, एक तरह से राक्षस का मुखौटा या फिर किसी भी प्रकार से भूत की तरह, ठीक है, वो अपना चेहरा बना लेते हैं। तो आपने कभी सोचने का प्रयास किया कि यार ये बेसिकली होता क्या है हैलोवीन के अंदर?
तो मैं आपको बताऊं, हेलोवीन की यदि अपन बात करें तो 31 अक्टूबर को हर साल क्या मनाया जाता है? हेलोवीन डे मनाया जाता है। ठीक है, 31 अक्टूबर को आपके हेलोवीन डे मनाया जाता है। ठीक है, इतनी बात पता है। चलो, हेलोवीन का बेसिकली मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है पवित्र करना। इसका रेफरेंस ये है कि ये क्या मानते हैं कि धरती पर कुछ बुरी आत्मा जो है ना वो प्रकट हो जाती हैं, तो बुरी आत्माओं से बचने के लिए ये कैसे क्या करते हैं, राक्षस जैसा मुखौटा धारण कर लेते हैं, जिससे कि वो बुरी आत्माएं क्या है, नुकसान ना पहुंचा पाए। ठीक है, इस तरह का चलन है, इसलिए डर भगाने के लिए राक्षस जैसे कपड़े ये सब चीजें पहनी जाती हैं। अपने भारत में भी चलन शुरू हो गया है, लेकिन किस देश में पहली बार, इससे पहले सऊदी अरेबिया ने यूज नहीं किया था। आप भी जानते हैं Saudi Arabia is a country जो कुछ अपने रिजिड चीजों के लिए जानी जाती है, तो उन्होंने भी हेलोवीन मना लिया है। देखो, सऊदी अरेबिया का जिक्र आया है तो मैं आपको ये मध्य आपके वेस्ट मध्य एशिया नहीं कहेंगे, वेस्ट एशिया का आपको ये मैप दिखाना जरूरी समझता हूँ। देखो, अपने एग्जाम्स में डायरेक्टली क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं मैप से रिलेटेड, और इनडायरेक्ट तरीके से जब आप इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ते हैं, कोई नई इन्फॉर्मेशन आती है तो अपनी समझ विकसित करने के लिए आपको मैप्स लगातार देखते रहने चाहिए। तो देखिए, सऊदी अरेबिया का जिक्र आया है तो ये रहा आपका भाई सऊदी अरेबिया। देखो इसके आसपास कौन कौन से हैं, आपको सारी कंट्रीज यहाँ से देखो, अपने इंडिया से निकले आप, देखो ये आपका प्यारा भारत यहाँ पर है, इंडिया से निकले और आपका बहुत ही पसंदीदा देश पाकिस्तान बगल में पड़ रहा है, फिर यहाँ से अफगानिस्तान, और देखिए यहाँ से आप निकलोगे तो कौन सा आ गया आपके पास में, ईरान। आई बात समझ में, ईरान। ईरान से और आगे चलो तो आप आ गए इराक, इराक से आप कहाँ पे आ गए, सऊदी अरेबिया। ठीक है, कुछ गल्फ कंट्रीज हैं, इनके नाम देख लो। ये आपके हो गया ओमान, यहाँ पे है आपके यूएई। बार बार जब कभी भी आपके कहीं पे भी लोकेशन नहीं मिल पाती मैच खेलने की तो कहाँ भेज देते हैं, यूएई में खेल लो भाई। ठीक है, यूएई। इसके अलावा ये आपके कौन सी कंट्री हो गई, यमन। इधर आ जाओ आप, इधर कौन सी कंट्री आपके, सीरिया। ये कौन सी कंट्री हो गई, जॉर्डन। देखो तो कितनी सारी अपने को लोकेशंस पता चल गई। टर्की के बारे में पता है। देखो कुछ इस मैप के अंदर कितने इंपॉर्टेंट आपको कुछ चीज दिखेंगे। देखो कैस्पियन सी ये रहा, ठीक है, ये आपके पर्शियन गल्फ जिसे अपन फारस की खाड़ी कहते हैं। इसके अलावा ये आपका अरेबियन सी रहा, यहाँ से गल्फ ऑफ एडन, यहाँ पे आपके कौन सा है, रेड सी। यहाँ से आप थोड़ा सा आगे की तरफ मूव करने लगेंगे तो आपके क्या आ जाएगा, ये देखिए यहाँ पर जॉर्डन है। इसके आगे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपके को दिखने लगेगा इजराइल, जेरूसलम। तो ये जरूर से आप इन मैप्स को जरूर देखिएगा। ये आपके भूमध्य सागर, मेडिटेरेनियन सी आ गया, ब्लैक सी आ गया, और देखो ऊपर की तरफ कहाँ से हम जुड़ने लग गए, यहाँ हम जुड़ने लग जाएंगे यूरोप से, और यहाँ हम जुड़ने लग जाएंगे किससे, रूस से। ठीक है, तो इनको जरूर आप देखते रहिएगा, बहुत काम की चीजें हैं। चलिए आगे चलते हैं।
अगला सवाल पूछा है भाई, जैसलमेर में विद्युत समस्याओं के समाधान हेतु कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? तो जैसलमेर के अंदर एक अभियान चलाया जा रहा है, विभाग आपके द्वारा, सरकार आपके द्वारा, विद्युत आपके द्वार, अभियंता आपके द्वार। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सिंपल सा आंसर है, इसका है विद्युत आपके द्वार। चलिए अगला सवाल देखते हैं। हाल ही में कौन से भारतीय क्रिकेटर दुनिया का नंबर वन टी ट्वेंटी बल्लेबाज बन गया है? A Virat Kohli, B Suryakumar Yadav, C Rohit Sharma और ऋषभ पंत। अरे ऋषभ भाई को तो खेलने का ही मौका नहीं मिल रहा, छोड़िए उनको तो। चलिए रोहित शर्मा इतना अच्छा परफॉर्म कर नहीं रहे हैं, विराट कोहली बेशक बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन जो शानदार परफॉर्मेंस कर रहा है वो हमारा कौन कर रहा है? सूर्या। ठीक है, अभी रिसेंट अपने इंडिया सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है और उसका बहुत बड़ा योगदान जाता है सूर्या को। देखो सूर्या के बारे में थोड़ी सी बात कर लें, इन्हें कहा जाता है मिस्टर 360 डिग्री। जैसे कि आप जानते हैं सर्कल होता है, ठीक है, सर्कल के अंदर क्या होता है, कितने डिग्रीज होते हैं, 360 डिग्री। तो ये ऐसा प्लेयर है जो पिच के यहाँ पर खेल रहा है, लेकिन इसके शॉट्स आप देखिए सूर्य कुमार यादव के, ये अपर कट लगाते हैं, स्क्वायर कट लगाएंगे, सभी तरह के शॉट्स इनके तरकश में है। और इससे पहले एबी डिविलियर्स ये काम कर चुके हैं, लेकिन भारत के लिए मिस्टर 360 डिग्री मतलब हर एंगल पे जाकर जो काम कर सकता है वो है सूर्य कुमार यादव, और बहुत शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। होपफुली सेमीफाइनल में भी काम आएंगे। तो अपने क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सूर्य कुमार यादव। अगला सवाल, हाल ही फिक्की के नए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? अगला सवाल आपसे पूछा गया है, फिक्की के नए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? A Sanjeev Mehta, B Subhrakant Godse, C Dipendra Kumar और डी सुभ्रकांत पांडा। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको बता दूं, इस क्वेश्चन का आंसर है आपके सुब सुब्रकांत पांडा जी हैं, उनको क्या बना दिया गया है, नया अध्यक्ष बना दिया गया है किसका, फिक्की का। चलिए फिक्की के बारे में थोड़ी इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। इसकी फुल फॉर्म होती है आपके the federation of the federation of Indian chambers of commerce and industry, ये है आपके फिक्की की फुल फॉर्म। हिंदी में लिखना चाहें तो मैं बताऊं आपको, इसका नाम है भारतीय वाणिज्य भारतीय वाणिज्य व उद्योग महासंघ। ये बेसिकली फिक्की की फुल फॉर्म है। ये एक प्रकार का क्या है आपके, ये एक प्रकार का आपके व्यापारिक संगठन है, ठीक है। ये चीजें देखो मैं बैकग्राउंड इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कई दफा यहां से सवाल पूछे गए हैं, फिर इसको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, यही साथ में कुछ चीजें पढ़ते जाएंगे तो बहुत अच्छे से आपके डेवलप हो जाएगा। इसका कार्यालय कहाँ पर है? इसका कार्यालय है आपके नई दिल्ली के अंदर, ठीक है। और सुभ्रकांत पांडा जी जो हैं इनको अध्यक्ष बनाया गया है। इससे पहले कौन थे? संजीव मेहता जी। चलिए अगले सवाल की तरफ मूव करेंगे। अगला सवाल है आपसे, हाल ही में कहा के मुख्यमंत्री ने नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम शुरू किया है? चलो ऑप्शंस हैं A Assam, B Meghalaya, C Arunachal Pradesh and D Manipur. तो हाल ही में कहा के मुख्यमंत्री ने नागरिक जुड़ाव मतलब नागरिकों से जुड़ने का और कम्युनिकेशन बेटर करने का एक अभियान शुरू किया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपके बी मेघालय, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं थोड़ा सा मेघालय के बारे में। देखो मेघालय के बारे में मैं आपको बता दूं तो मेघालय का नाम आप देखोगे तो किससे बना हुआ है? मेघ और आलय। यदि थोड़ी बहुत हिंदी और संस्कृत अच्छे से समझते हैं, इसका मतलब क्या हो जाएगा? मेघ मतलब होते हैं बादल, मतलब बादलों का घर। तो आप सभी समझ जाएंगे यदि बादलों का घर है तो इसका मतलब रेनफॉल, रेनफॉल क्या होगी भाई साहब? ज्यादा होगी। देखिए अपने मैप के अंदर आप सभी जानते हैं कि सेवन सिस्टर्स का जिक्र आता है। सेवन सिस्टर्स किसे कहते हैं? जो भारत का नॉर्थ ईस्ट वाला जो हिस्सा है उसे सेवन सिस्टर्स के नाम से जाना जाता है। तो एक बार मैप में बहुत अच्छे तरीके से सेवन सिस्टर्स देख लीजिए। यहाँ पर है अरुणाचल प्रदेश, ये रहा आपका नागालैंड, यहाँ पर मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और आसाम। सही बात है। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट इस क्वेश्चन के हिसाब से कौन सा है? मेघालय। मेघालय की राजधानी कौन सी है? शिलोंग। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा मेघालय। चलिए मेघालय के बारे में एक चीज और बात है, आपने ज्योग्राफी जब पढ़ते हैं तो कुछ हिल्स के बारे में पढ़ते हैं। कौन कौन सी? गारो, खासी, जयंतिया, ये हिल्स भी हैं और कुछ जनजातियां भी हैं, गारो, खासी और जयंतिया। बिल्कुल सही बात है। तो कभी <laughs> देखो ये सारी चीज आपको इंटर रिलेटेड करके करोगे ना, तभी जाके आप मेंस के आंसर्स भी बढ़िया लिख पाओगे। तो मेरी कोशिश रहेगी कि मैं चीजों को थोड़ा इंटरलिंक करना सिखाऊं आपको। देखो यदि खासी की बात करूं तो आपने एक जगह का नाम सुना है, आ, मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, आपने यदि इस जगह का नाम तो आपने बहुत अच्छे से सुना होगा, आ, क्या नाम है, मनसिवराम नाम सुना है आपने? ठीक है, मनसिवराम का नाम आपने सुना होगा, मौसिम राम भी इसे कहते हैं। सबसे ज्यादा वर्षा यदि कहीं पर होती है तो वो कहाँ पे होती है? मनसिवराम में। क्यों? क्योंकि मेघालय के अंदर क्या होता है, खासी पहाड़ियों से जब बादल टकराते हैं तो बहुत ज्यादा रेनफॉल यहाँ पर होती है। ठीक है, तो नॉर्थ ईस्ट का मैप भी आपको थोड़ा सा ध्यान में आना चाहिए। अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं। हाल ही शुरू हुआ विजिलेंट स्टॉर्म अभ्यास कौन कौन से देशों के मध्य हो रहा है? देखो ये कुछ एक्सरसाइजेज हैं, अभ्यास हैं, करंट में जो होते रहते हैं वहां से सवाल बन जाता है। तो यदि आप इसको खेल खेल में देख लोगे तो बहुत अच्छे से आपको चीजें काम आएंगी बाद में। तो हाल ही शुरू हुआ है, क्या नाम है इसका? विजिलेंट स्टॉर्म नाम का अभ्यास है, किस किस के बीच में हो रहा है? तो मैं आपको बता देता हूं, इस क्वेश्चन का आंसर है आपका साउथ कोरिया एंड अमेरिका। तो देखिए ये एक प्रकार का क्या है, ये एक प्रकार का वायुसेना, ठीक है, एक प्रकार से आपके एयरफोर्स का युद्ध अभ्यास है। किस किस की? यूनाइटेड आपके यूएसए का और इसके अलावा आपके दक्षिण कोरिया। यदि आप थोड़ा सा मैप देखेंगे तो आपको कहां पर? उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के अंदर। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के अंदर ये कौन सा है आपका? यूएसए। ये क्या है भाई साहब? ये है आपका कनाडा, और ये क्या है आपका? मैक्सिको। तो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप बनता है कनाडा, यूएसए और मैक्सिको को मिलाकर, वहां पर यूएसए। और देखिए इधर, इधर आपका कोरिया जो प्रायद्वीप है वो किससे बनता है? उत्तरी कोरिया और दक्षिण कोरिया से। तो यहाँ पे आपके कौन सा है? दक्षिण कोरिया, जिसकी कैपिटल है सियोल। तो इनके बीच में ये युद्धाभ्यास हो रहा है। तो यहाँ से देखिए, जब भी आपको ये पीडीएफ मिले तो यहाँ से आप इन मैप्स को बहुत अच्छे से देखते रहना, काम आएंगे। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। सीवीसी द्वारा सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2022 की शुरुआत कब से की गई है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप देख सकते हैं। देखो ए ऑप्शन है इकतीस अक्टूबर से 6 नवंबर, 1 नवंबर से 6 नवंबर, 1 नवंबर से 7 नवंबर और 4 नवंबर से 11 नवंबर। तो आपका सीवीसी होता है, आप इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखेंगे तो फायदेमंद रहेगा कि सीवीसी की फुल फॉर्म आपके बेसिकली होती है सेंटर विजिलेंस कमीशन। ठीक है, तो सीवीसी सतर्कता सप्ताह आयोजित कर रहा है, इसका आंसर हो जाएगा आपके इकतीस अक्टूबर से लेकर के और 6 नवंबर तक। तो थोड़ा सा जानकारी हम सीवीसी के बारे में देख लेते हैं। देखो ये कुछ बॉडीज हैं जिनसे सवाल पूछ लिए जाते हैं और इसको अलग से पढ़ने लगोगे तो बहुत समय लगेगा, तो इसको जब भी करंट की कोई चीज़ आ रही है उसके साथ में रिलेट करके पढ़ लोगे तो काम हो जाएगा। तो सीवीसी एक तरह से क्या है, देखो सेंटर विजिलेंस कमीशन, विजिलेंस का सीधा सा मतलब होता है एक प्रकार से सतर्कता रखना, किसी चीज पर निगरानी रखने वाली बॉडी है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं बता दूं, एक प्रकार की इंडिपेंडेंट बॉडी है ये। ठीक है, कभी कभार ये चीज आपको एमसीक्यू सॉल्व करने में काम आएगी। कैसी बॉडी है? इंडिपेंडेंट बॉडी है। ठीक है, जो केवल और केवल किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है? पार्लियामेंट के लिए, संसद के लिए रेस्पॉन्सिबल है ये। ठीक है, और इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखेंगे, इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ चौंसठ में। एक समिति है जिसका नाम याद रखना के संथानम समिति। बार बार आप नाम सुनोगे पॉलिटी के अंदर, के संथानम समिति की सिफारिश के आधार पर क्या बनी थी आपके सेंटर विजिलेंस कमीशन। अब आप पूछेंगे कि यार ये इतना काम हो रहा है तो ये काम क्या करता है भैया? सेंटर विजिलेंस कमीशन आपके क्या करेगा? भ्रष्टाचार को नियंत्रण करने वाली संस्था है। ठीक है, कि जो करप्शन हो रहा है उसको नियंत्रण करने वाली संस्था है, इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में चीजें अपने को ध्यान रखनी है। चलिए अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं। हाल ही में किसमें आईजी पद पर महिला अधिकारियों की नियुक्ति की गई है? A CRPF, B ITBP, C BSF और डी सीडीएस। तो आईजी पद पर महिला अधिकारियों की नियुक्ति की गई है, वो किसमें की है? सीआरपीएफ ने। ठीक है, चलिए, तो सीआरपीएफ आप सभी जानते हैं, CRPF centre reserve police force. देखो मैं आपको एक चीज बता दूं कि एक नाम है सीआरपीएफ, यदि आपने ये नाम सुना हो तो ध्यान करने की कोशिश करना। एक होता है सीएपीएफ। देखो सीएपीएफ की फुल फॉर्म होती है आपके सेंट्रल armed central armed police force. देखिए सीआरपीएफ एक तरह से आपकी पैरामिलिट्री फोर्स है, जिसे अपन बोलते हैं पैरामिलिट्री फोर्स है सीआरपीएफ आपकी, जिसे आप बोलते हैं क्या, अर्धसैनिक बल। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या किया कि यहां पर 2011 में संशोधन करके जो पैरामिलिट्री वर्ड है उसको हटा दिया और सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स ही इसको बना दिया। अब जितनी भी आपके पैरामिलिट्री फोर्स हैं उनको आप किसके अंडर डालेंगे, सीएपीएफ में आप यहाँ पे डालेंगे। और ये जितनी भी संस्थाएं, इनका काम क्या होता है, इनका बेसिकली इनका काम क्या होता है, आंतरिक सुरक्षा प्रदान करना, इंटरनल इंटरनल क्या करते हैं, सिक्योरिटी ये प्रदान करते हैं, ठीक है। आप और जो अपने स्टेट्स होते हैं, राज्य होते हैं, उनकी पुलिस को जब जरूरत पड़ जाए तो उनको सहायता प्रदान करने का काम करते हैं। आप सभी को ध्यान होगा कि नक्सलाइट इलाके हों चाहे कहीं पर भी हो, सीआरपीएफ की नियुक्ति वहां पर की जाती है, ठीक है। अगला ऑप्शन था आपका बीएसएफ। बीएसएफ आप जानते हो क्या होती है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। इसका मतलब भारत की जहां जहां सीमा लग रही होंगी ना, उन बॉर्डर सिक्योरिटी, बॉर्डर पर सिक्योरिटी करने का काम कौन है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। जीवन पर्यंत कर्तव्य इनका क्या है, लोगो है। इसकी स्थापना बेसिकली हुई थी 1 दिसंबर 1965 को, ठीक है। उसके बाद में देखते हैं हम, ये आईटीबीपी का नाम आपने सुना होगा। देखो ये सारे चीज इंपॉर्टेंट है, इंटरनल सिक्योरिटी का जहां पे भी जिक्र आता है वहां पे आपको पता होना चाहिए। इंटरव्यू वगैरह कहीं पे भी ये इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत काम की हो सकती हैं। देखो आईटीबीपी का मतलब है, नीचे लिखा हुआ है भारत तिब्बत सीमा पुलिस, इसका मतलब है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस। तो आप कभी भी जब तिब्बत की तरफ भारत की सीमा से लगते हुए क्षेत्र में घूमने जाएंगे तो वहां पर आपको आईटीबीपी मिलेगी जो आपकी सुरक्षा कर रही है, ठीक है। तो ये भी एक प्रकार की आपकी सिक्योरिटी फोर्सेज है। चलिए फाइनली जो सवाल यहाँ पर पूछा गया था, देखिए कि आईजी पद पर महिला अधिकारियों की नियुक्ति की गई है सीआरपीएफ में। तो मैं आपको थोड़ा सा हायरार्की बता देता हूँ। जो आपका पुलिस सिस्टम चलता है, कई लोगों का सपना होगा आरपीएस बनने का, भाई साहब आरपीएस बनने का, आईपीएस बनने का। तो देखिए ये सिस्टम होता है कांस्टेबल, उसके बाद में लांस नायक, फिर आपके हवलदार, ठीक है, एएसआई, उसके बाद में सब इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर से इंस्पेक्टर, फिर आपके डीसीपी सॉरी डीएसपी, ठीक है, डीवाईएसपी, डीएसपी, उसके बाद में एएसपी। देखो यहाँ से आपके आईपीएस वाली रैंक स्टार्ट हो जाती है, फिर आपके additional superintendent of police, then superintendent of police, then this is the SSP, फिर डीआईजी और फिर देखो आईजी। तो यहाँ पर पहली बार आपके महिलाओं को नियुक्ति किसने दी है, ये क्वेश्चन में पूछा था, CRPF central reserve police force. और फाइनली आपके डीजीपी, एडीजीपी और एसडीजीपी की रैंक होती है। तो ये आप पुलिस सिस्टम की हायरार्की यहाँ से समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये आंसर्स भी मैंने यहाँ पर आपको दे दिए हैं, आप इसको टैली कर लीजिएगा। पीडीएफ आपको मेरे जो चैनल है उसके ऊपर आपको पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगी, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। चैनल है अपना ठीक है, चलिए तो जुड़े रहिए यहाँ पर आप। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आ, ये सभी चीज़ें देखो आपके करंट को भी इम्प्रूव करेगी, प्लस आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको भी इम्प्रूव करेगी। तो मेरी गुजारिश रहेगी कि आप इस चैनल को अभ्युदय आईएएस को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आपको अच्छी लगती है वीडियोस तो इनको आगे बढ़ाइए। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।